नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH ELECTRONICS। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा ये जो controller देख रहे हैं इसके बारे में। बहुत सारा लोगों ने यूट्यूब में वीडियो बना रहा है इसके बारे में, तो सोचा मैं भी एक वीडियो बनाऊं। ये controller आपको क्यों लेना चाहिए, ये controller किस तरह से काम करते हैं, इसको आप किस तरह से कनेक्शन करेंगे और ये controller आप ले रहे हैं तो किधर आपको लगाने से अच्छा काम होगा, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। हर वीडियो की तरह मैं जिस तरह से कनेक्शन आप लोगों को दिखाता हूं, इसका भी कनेक्शन मैंने ड्रॉ कर लिया है, ये भी आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मार्केट में बहुत सारा प्रोडक्ट आएगा और जाएगा, तो उसके लिए ये नहीं है जो आपको जो नया आ रहा है वही आपको खरीदना है, लेना है। आपको पहले जानना है जो कौन सा आपको काम में लगेगा और किस काम के लग, मतलब कौन सा काम में लगेगा, ये आपको पहले चूज कर लेना है, ठीक है। आपको वेरीफाई करना है, उसके बाद आपको खरीदना है, नहीं तो आपका पैसा जो है मतलब आ, क्या बता सकते हैं, लेके आप प्रोडक्ट घर में रखेंगे तो कोई भी फ़ायदा नहीं है। इसको काम में लगा सकते हैं तो ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो ये किस तरफ से काम करता है और इधर ये जो पार्ट्स है, पार्ट्स के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। पहले देखिए इधर ये जो controller है एक सीरीज controller है, ठीक है। देखने में पैरेलल के जैसा है बट ये सीरीज controller है, ये सीरीज में ही काम करता है, ठीक है। अभी देखिए ये जो ऊपर में जो जितना भी सारा ये जो नील कलर का जो प्लास्टिक इधर सॉकेट लगा हुआ है, ये सब ऑल सॉकेट है। इधर एक एक करके कनेक्शन करने के लिए है और ये जो सॉकेट है ये डाटा का कनेक्शन करने के लिए देके रखे हैं। इस साइड में भी है, टोटल मिला के इधर ट्वेंटी पोर्ट है, इधर इस साइड में टेन और इस साइड में टेन, टोटल मिला के ट्वेंटी पोर्ट है। और इधर कुछ रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं, ये है आपका आईसी और ये होता है आपका कैपेसिटर और ये है एलईडी और एक कुछ ये भी इधर कुछ रेजिस्टेंस दे के रखे हैं। और ये ये कनेक्शन करने के लिए एक ऑप्शन दे के रखे हैं। जब आप 50 एलईडी वाला कोई भी एलईडी कनेक्शन कर रहे हैं तो ये पोर्ट में कनेक्शन करके रखना है, जिधर मैंने लगा के रखे हैं। देखिए ये प्लास्टिक, देखिए ये प्लास्टिक लगा के रखे हैं। जब आप हंड्रेड करेंगे इसको उठा के इस सॉकेट में लगाना पड़ेगा, मैं एक बार खोल के आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए इधर तीनों पॉइंट आप देख पा रहे हैं शायद। 50 जब कर रहे हैं इस मिडिल के साथ, इस साइड के से के साथ कनेक्शन कर देना है। आप तार वायर लेके कनेक्शन करेंगे तब भी चलेगा। जब आप 100 एलईडी वाला कोई भी लड़ी यानी कोई भी Pixel LED का चेन इधर कनेक्शन कर रहे हैं तब आपको ये करना है, इस साइड में कनेक्शन करना है, ठीक है। तो चलिए मेरा 50 है तो मैं 50 में ही रखूँगा, इसको इधर लगा के पेस्ट कर देना है। देखिए ये हो गया आपका, ये लग गया, हो गया। अच्छा, अभी इसका जो आ, पावर सप्लाई देने के लिए इधर माइनस लिखा हुआ है, देखिए माइनस और ये प्लस 5 वोल्ट लगता है। और हमारा जो SMPS होता है वो भी 5 वोल्ट देते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आता है। इसको आपको वाटर से, मतलब ये वाटर रेजिस्टेंस नहीं है तो आपको ऑल टाइम वाटर प्रूफ करके रखना है, मतलब पेपर कोई भी प्लास्टिक लगा के इसको ठीक ठाक से रखना है। पानी आएगा तो ये डैमेज हो सकता है, ठीक है, आपका पैसा बर्बाद हो जाएगा, तो इसको ठीक ठाक से रखना है। तो अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो ये controller एक्चुअली में क्या काम में आता है। देखिए एक काम में आता है, कभी-कभी बार आप बिल्डिंग में लगाया है, ठीक है, कभी बार किसी भी आप फील्ड में गए हैं, वो लोग बोल रहा है भाई बिल्डिंग में लगाओ और इस कनेक्शन करो, नहीं तो सीरीज कनेक्शन करो, कोई भी सीरीज कनेक्शन करो, तब आपको ये controller लगेगा। जब आपका कोई सीरीज controller करना है तब आपको ये controller लगेगा। तो भाई सीरीज controller के लिए तो और भी बहुत controller है, T eight thousand, T four thousand, T one thousand, और भी बहुत सारा controller है सीरीज कनेक्शन करने के लिए। तो ये controller हम क्यों लगाएंगे? ये controller इसीलिए लगाएंगे जब आप पैरेलल में कनेक्शन करते हैं। आप लोग जानते हैं पैरेलल में जब कनेक्शन करते हैं, पैरेलल में कोई भी एक चेन खराब हो जाएगा, यानी एक लड़ी खराब हो जाएगा, तो वो लड़ी डिस्टर्ब होकर रहेगा, यानी वो लड़ी लाइट नहीं जलेगा, बाकी जितना भी सारा लड़ी है वो सब चलेगा पैरेलल में जब हम कनेक्शन करते हैं। बट इधर वही केस सीरीज में भी होगा। आपको क्या करना है, पहला नंबर जो एलईडी है तो आपको इधर से कनेक्शन करना है। एक नंबर का एलईडी मतलब एक नंबर का जो चेन है यानी लड़ी है, एक नंबर का डाटा मिडिल का वायर लेके आके एक नंबर पे देना है। दो नंबर का जो तार है, दो नंबर जो लड़ी जिधर लगा है उधर से तार लेके आके इधर पॉइंट करना है। तीन नंबर का जो वायर है इधर कनेक्शन करके, मतलब उधर से तार लेके आके इधर कनेक्शन करना है। आपको पाई टू पाई करके करके जाना है।
ठीक है। तो क्या होगा, ये इधर ही सीरीज करके रखे हैं इन्होंने, ठीक है। तो इधर सीरीज करके रखे हैं, एक एलईडी इधर मान लीजिए इधर जो कनेक्शन किए हैं, जो एलईडी जो एलईडी ए ए वाला एलईडी प्रॉब्लम हो गया, इस इसका एलईडी प्रॉब्लम हो गया, तो ए ही वाला प्रॉब्लम होगा, ये बाकी सब चलेगा, ठीक है। ये पैरेलल के जैसा काम करता है बट सीरीज controller है, यही है इसका खासियत। तो आप इसको किधर लगा सकते हैं, बिल्डिंग में लगा सकते हैं, मंदिर में लगा सकते हैं, मस्जिद में लगा सकते हैं, कोई भी छोटा प्लेस में अच्छा काम करने के लिए ये controller आपका जरूरत है। बट आप जब बड़ा प्लेस में काम करने जा रहे हैं, पिक्सल का डिस्टेंस ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है, एक लड़ी से और एक लड़ी का डिस्टेंस ज़्यादा कर रहे हैं, तब आपको ये controller का कोई काम नहीं है। आप इसको लेके जाएंगे तो इतना इतना सारा तार का बांडिल हो जाएगा ना, तार खरीद के खरीद के तार कनेक्शन करके करके आपका दिमाग खराब हो जाएगा। जब आप छोटा प्लेस में काम कर रहे हैं, जब आप घर में लगा रहे हैं, मतलब बिल्डिंग में कोई भी बिल्डिंग लगा है वो तो छोटा प्लेस के अंदर होता है, मस्जिद लगा रहा है वो तो छोटा प्लेस के अंदर होता है, बट आप रोड पे कनेक्शन कर रहे हैं, रोड का साइड पे कनेक्शन कर रहे हैं, तब आपको ये controller नहीं लेना चाहिए, आप मतलब मुसीबत में पड़ सकते हैं आप, ठीक है दोस्तों। ये controller तभी आपको लेना है जब छोटा प्लेस में अच्छा काम करने के लिए ये controller लेना है, ठीक है। और आप इसको लगा के आप टेंशन फ्री रह सकते हैं, क्यों, ये तो पैरेलल के जैसा काम कर रहा है ना, एक एलईडी प्रॉब्लम हो गया तो एक ही बंद हो जाएगा, बट सीरीज में काम कर रहा है। यही है इसका खास चीज़, ये सीरीज में काम करता है पैरेलल के जैसा, इसका खास चीज़ यही है, ठीक है। इसलिए इसको मार्केट में लोग लेते हैं और छोटा छोटा प्लेस में जब काम करने आते हैं अच्छा क्वालिटी का काम, तब ये लेते हैं, ठीक है दोस्तों। सीरीज में काम करेगा बट अच्छा मतलब आपका मतलब रिस्क नहीं रहेगा, यही है, इसके लिए ये लोग लेते हैं ये controller, ठीक है दोस्तों। इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। चलिए आप इसको लेना चाहते हैं तो मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, बेस्ट प्राइस में मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। तो अभी इसके इसके बाद कनेक्शन के बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बहुत ईजी कनेक्शन है, आप लोग हमारा वीडियो देखते हैं तो ज़रूर जान चुके हैं जो कनेक्शन किस तरफ से हम करते हैं। देखिए इसका पैरेलल जैसा ही कनेक्शन होगा, ऑल टाइम हम लोग जिस तरफ से पैरेलल के जैसा कनेक्शन करते हैं ऑल टाइम हम लोग करेंगे। देखिए मान लीजिए इधर मेल सॉकेट है, सभी मेल सॉकेट पैरेलल में जब कनेक्शन करते हैं ऑल मेल सॉकेट एक साइड में रहते हैं, आप लोग जानते हैं, और फीमेल सॉकेट एक साइड में रहते हैं। तो इस तरफ से हमने भी ऑल मेल सॉकेट इस साइड में रखे हैं। इसके बाद पहले नंबर से पहला नंबर पोर्ट से मैंने इधर कनेक्शन कर दिया, सेकंड वाला पोर्ट से मैंने इधर कनेक्शन कर दिया, सेकंड वाला पोर्ट सेकंड वाला लड़ी, थर्ड वाला पोर्ट थर्ड वाला लड़ी, इसका डाटा निकल के मैंने वायर से इधर लेके कनेक्शन कर दिया। इसका एक प्रॉब्लम है, जो इतना ज़्यादा वायर हो जाते हैं ना, मतलब आ, हम लोग कभी कभी बार मतलब समझ में नहीं आता है जो कौन सा एलईडी का कौन सा वायर है। बहुत ज़्यादा तार तार का मतलब बांडिल हो जाता है, तार बहुत ज़्यादा खरीदना पड़ता है आप लोगों को। यही है इस, इसका ये मतलब आ, क्या हो जाता है एक मतलब वायर का एक जाम बन जाते हैं, इसलिए इसका मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम करते हैं ये, यही है, ठीक है। और ज़्यादा वायर लगता है और ठीक ठाक से दिमाग खड़ा के इसका काम करना है, ठीक है। तो आप फाइव का फाइव पोर्ट का वायर निकाल के आप एक में कनेक्शन करेंगे तो नहीं चलेगा ना, ठीक ठाक से आपका नहीं चलेगा, ठीक है दोस्तों। इस तरफ से देखिए, मैंने इस तरफ से मैंने कनेक्शन पूरा कर चुके हैं। देखिए इधर मैंने ट्वेंटी ए ट्वेंटी है ट्वेंटी एल दे दिया है। इसके बाद मैंने फिफ्टी और हंड्रेड दिया है। आपका फिफ्टी होगा तो फिफ्टी पोर्ट में रखिए और हंड्रेड होगा तो हंड्रेड पोर्ट में रखिए। हंड्रेड पोर्ट में रख के आपका कनेक्शन कर दीजिए, ठीक है। आपका जो चेन है कर सकते हैं। इस तरफ से मैंने कनेक्शन करके इधर सप्लाई देना है, इधर भी सप्लाई देना है। सप्लाई दे के आपका जो controller है controller में पावर देना है। सिर्फ आपको ये ध्यान में रखना है, ये वाटर प्रूफ नहीं है, आपको ठीक ठाक से रखना है। कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं जितना भी जानता हूँ आप लोगों को बता चुका हूँ। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और हमारा जो चैनल है बहुत छोटा चैनल है, आप लोगों का रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।